एक दुल्हन जब उसे पता चलता है कि उसकी जो है ज्वाइनिंग लेटर आ गई है तो बहुत खुश हो जाती है। अपने पति से कहती है कि मेरा ज्वाइनिंग लेटर आ गया है और मुझको अब ट्रेनिंग पे जाना है। तो नमस्कार, आदाब, मैं सोनू और आज की जो सच्ची घटना है वो बिहार सहरसा से है। लड़के का नाम मिथुन कुमार, जो कि शहर में रहकर तैयारी करता है। वहीं पर उससे मुलाकात एक लड़की से हुई। दोनों लोग तैयारी करते हैं। दोनों लोगों के बीच में प्रेम संबंध हुआ। ये दोनों लोग लव मैरिज शादी करते हैं और उसके बाद हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी बिताने लगते हैं। शादी फरवरी 2022 में हुई थी और वो लड़की जो है बिहार पुलिस में फॉर्म डाल रखी थी, सब कुछ कंप्लीट हो गया था। अब उसका कार लेटर आता है। कुछ दिन बाद ज्वाइनिंग लेटर आता है। पति पत्नी दोनों बहुत खुश थे क्योंकि अब जो है ज्वाइनिंग लेटर आ चुका था। तो पत्नी जो है पति से बोलती है कि ज्वाइनिंग लेटर आ गया है और मुझे कुछ पैसों की आवश्यकता है। पैसा भी कितना चाहिए था? तकरीबन सात लाख रुपए। पति जो है अपने दोस्तों से इकट्ठा करके देता है और पत्नी उसकी ट्रेनिंग सेंटर चली जाती है। ट्रेनिंग सेंटर के सेंटर पे जाने के बाद ट्रेनिंग चलता है उसका। कुछ दिन बीत जाने के बाद लड़का सोचता है मिथुन कुमार कि चलें थोड़ा अपनी पत्नी से मुलाकात कर आएँ। मिथुन कुमार वहाँ पर जाता है जहाँ उस महिला की ट्रेनिंग चल रही थी। वहाँ पर जा कर के गार्ड से बोलता है कि फला नाम की लड़की है जिसकी ट्रेनिंग चल रही है और वो मेरी पत्नी है, उससे मेरी मुलाकात करा दीजिए।
गार्ड अंदर जाता है, उस नाम की लड़की से मिलता है, बताता है कि एक आदमी गेट पर खड़ा है, वो तुमको अपनी पत्नी बता रहा है, मिलने के लिए बुलाया है। तो वो लड़की जो है गार्ड को जवाब देती है कि मैं उस आदमी मिथुन कुमार को नहीं जानती हूँ। गार्ड आकर के गेट पे बोलता है कि आपको वो नहीं जानती हैं और आप यहाँ से चले जाएं। फिर वो लड़का जो है औचक जाता है, क्योंकि जिसकी पत्नी ही खुद कह दे कि मैं अपने पति को नहीं जानती हूँ, उसके दिल पर क्या बीतेगी। वहाँ से फिर वो लड़का अपने घर चला आता है और उस लड़की को फ़ोन करता है। यहाँ तक कि उस लड़की ने उस लड़के का मोबाइल नंबर ब्लैक लिस्ट में डाल दिया। अब लड़का परेशान, तीन चार दिन फ़ोन लगाता है कि हो सकता हो अब से जो है ब्लैक लिस्ट से निकल जाए नंबर, लेकिन ब्लैक लिस्ट से नंबर नहीं निकलता है। फिर लड़का ट्रेनिंग सेंटर पे जाता है, गार्ड से बोलता है कि मेरी पत्नी है वो, उनसे बता दीजिए कि उनके पति मिलने आए हैं, आकर के एक बार मिल लें। गार्ड जाता है, वो लोग बैकर में अपने थे। वहाँ से जो है फिर गार्ड बोलता है कि फला लड़का फिर आया है, वो कह रहा है कि वो आपके पति हैं और आप जा कर के उनसे मिल लीजिए। अब पत्नी मिलने नहीं आती है। वहाँ से तीन चार गार्ड को भेजती है और वो लोग आते हैं, लड़के को मारते पीटते हैं, उसको इतनी बुरी तरीके से मारते हैं कि बेचारा वहाँ से फिर अपने घर आ जाता है। और इसके बाद वो लड़की ट्रेनिंग सेंटर पे अभी भी ट्रेनिंग ले रही है। पुलिस लड़का दर बदर की ठोकरें खा रहा है। इस कहानी को सुनाने का मतलब बस यही है कि कम से कम ऐसा ना हो कि कोई भी हस्बैंड अपनी वाइफ के लिए इतना मेहनत करे, पैसा लाए, उसको पढ़ाए लिखाए और वो औरत उसको छोड़ के चली जाए।
तो दोस्तों, अगर आप लोगों को ये स्टोरी अच्छी लगी हो, आप चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें।